निशा रात को अपने पिता के कमरे में जाती है और उसे देखकर उसके पिता जाग जाते हैं और पूछते हैं, बेटा तुम यहाँ इतनी रात को क्या हुआ, सब ठीक तो है ना? निशा कहती है, पापा मेरे सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा है और मुझे बहुत डर भी लग रहा है, क्या मैं आपके पास सो सकती हूँ? उसके पिता मुस्कुराते हुए कहते हैं, हाँ बिल्कुल बेटा, इसमें कोई बात नहीं, आप आराम से सो जाओ, मैं यही तुम्हारे पास हूँ। निशा अपने पिताजी के बिस्तर पर आराम से सो जाती है और उसके पिता उसके सर को प्यार से सहलाने लगते हैं। इससे लड़की को तुरंत आराम महसूस होता है और वह धीरे धीरे सोने लगती है। उस दिन उसके पिता ने थोड़ी बहुत ड्रिंक भी की होती है और फिर उसके पिता धीरे धीरे उसके। दोस्तों, आज की कहानी आपको चौंका देगी और आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि एक बाप अपनी ही बेटी के साथ ऐसा भी कर सकता है। आज की यह सच्ची कहानी मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव की है। गांव में एक आदमी अपने तीन बच्चों के साथ रहता था। उसकी पत्नी को कोई गंभीर बीमारी हो गई थी। लंबी बीमारी के बाद उनकी पत्नी की मौत हो जाती है और एक साल से घर की स्थिति बहुत ही खराब हो जाती है। उसकी दो बेटियों में सबसे बड़ी बेटी की उम्र करीब बीस साल थी और उससे छोटी बेटी की उम्र चौदह साल और सबसे छोटे बेटे की उम्र नौ साल की थी। पत्नी के इलाज में उसके सारे रुपए पैसे खत्म हो गए थे, जिससे उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो चुकी थी और वह कर्ज में डूबा हुआ था। इसी इसी यह था। आर्थिक स्थिति दिन ब दिन खराब होती ही जा रही थी और घर चलाना उसके लिए मुश्किल हो गया था। बच्चे भी अपनी माँ की याद में गुमसुम और उदास रहने लगे थे। उस आदमी के लिए बच्चों को संभालना चुनौतीपूर्ण हो रहा था। घर की जिम्मेदारियां, साथ साथ बच्चों की देखभाल करना उसके के लिए कठिन हो गया। वह सोचता था कि अगर वह बाहर किसी शहर में काम करके पैसे कमाने चला जाता है तो बच्चों की पढ़ाई लिखाई खराब हो सकती है और अगर वह घर पर रहता है तो घर की ज़रूरतें और खर्च पूरे नहीं हो सकते। यही सब सोचकर वह काफ़ी परेशान रहता था। तभी उसके मन में एक विचार आया कि क्यों न दूसरी शादी कर ली जाए और एक नई पत्नी घर की जिम्मेदारियों को संभालने में मदद कर सकती है और बच्चों को भी आसानी से संभाल सकेगी और फिर मैं पूरी तरह से फ्री हो जाऊंगा और कहीं बाहर किसी शहर जाकर काम धंधा करके कमा लूंगा। उसने ने इस विचार को गंभीरता से लिया और सोचा कि यह उसके और बच्चों के लिए सबसे अच्छा रहेगा। उसने अपने परिवार और कुछ करीबी रिश्तेदार से सलाह ली सबने उसे समझाया कि एक नई शादी से तुम्हारी परेशानी ज़रूर कुछ हद तक कम हो सकती है, लेकिन इस बारे में तुम अपने बच्चों से ज़रूर राय कर लेना। फिर वह इस बारे में अपनी बेटी से बात करता है, कहता है, बेटा, मैं सोच रहा हूँ कि दूसरी शादी कर लूँ और तुम लोगों के लिए एक माँ को लाऊं। इससे तुम लोगों की देखभाल भी अच्छे से करेगी और मैं भी बाहर कमाने जा सकूंगा। तुम्हारी माँ के इस दुनिया से चले जाने के बाद जो तुम सबकी हालत हो गई है, अब मुझसे देखी नहीं जाती। पिता की इन सब बातों को सुनकर बेटी एकदम से खामोश हो जाती है। उसकी जुबान से एक भी शब्द नहीं निकलता। उसका पिता उसे समझाते हुए कहता है कि देखो बेटा, अगर मैं कमाने नहीं गया तो फिर घर चलना मुश्किल हो जाएगा और मैं तुम सबको पढ़ा लिखा नहीं पाऊंगा। इतना समझाने के बावजूद भी वो लड़की खामोश ही रही। पिता सोचता है कि उसकी बेटी अभी भी दुखी है, फिर किसी और दिन बात करेंगे। उसके बाद वह वहां से चला जाता है और वह लड़की सोच में पड़ जाती है कि जब उसके पिता दूसरी शादी कर लेंगे तो जो सौतेली माँ आएगी तो सौतेली माँ कभी अच्छी नहीं होती। उसने यह सुना भी था और अपनी आंखों से देखा भी था। वह सोचने लगी कि अभी उसके पिता हम सबसे बहुत प्यार करते हैं, अगर वह दूसरी शादी कर लेंगे तो सौतेली माँ हमारे ऊपर बहुत अत्याचार करेगी और पापा भी उसी का साथ देने लगेंगे। उस दिन वह लड़की रात भर सो ना सकी और पूरी रात यही सब सोचती रही। जब वह लड़की अगले दिन कॉलेज जाती है तो उसे रास्ते में उसकी एक सहेली मोनिका मिल जाती है, जो उसके साथ उसके कॉलेज में ही पढ़ा करती थी। फिर निशा अपनी सहेली को पिता के दूसरी शादी की सारी बात बताती है, जो उसके पिता ने उससे कही थी। फिर मोनिका कहती है कि यह तो बहुत गलत होने वाला है, अगर तुम्हारे पापा ने शादी कर ली तो तुम लोगों के ऊपर बहुत बड़ी मुसीबत आ जाएगी। सौतेली माँ के बारे में तो तुमने सुना ही होगा कि वह किस तरह की होती है। तुम्हारे पापा ये शादी तुम लोगों के लिए नहीं कर रहे हैं, वह तो अपने शारीरिक सुख के लिए कर रहे हैं। उन्हें तो बस अपने लिए एक जीवन साथी चाहिए जो उनकी जिस्मानी इच्छा को पूरी कर सके। तुम्हारे पापा को जिस्मानी इच्छा बहुत परेशान कर रही है, इसी वजह से वह दूसरी शादी करना चाहते हैं। तुम कभी यह मत सोचना कि वह यह शादी तुम्हारे लिए कर रहे हैं, उन्हें तो बस अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए एक लड़की चाहिए। निशा अपनी सहेली मोनिका की बातें सुनकर बहुत ही परेशान हो जाती है और निशा को लगता है कि उसके पापा शादी करके ही रहेंगे। फिर मोनिका कहती है कि मेरे पास एक आइडिया है, अगर तुम कर सको तो। निशा कहने लगी कि तुम मुझे बताओ, मैं अपने भाई बहन के लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा मैं करूंगी। उसकी सहेली मोनिका कहने लगी कि तुम्हारे पापा को सिर्फ जिस्म चाहिए, अगर तुम अपने पापा को जिस्म दे सको तो फिर उन्हें शादी की ज़रूरत ही नहीं रहेगी और वह फिर कभी भी शादी के बारे में सोचेंगे भी नहीं।
फिर निशा इस बात को गहराई से सोचने लगती है और इस नतीजे पर पहुंचती है कि चाहे उसे कुछ भी करना पड़े, मगर वह अपने भाई बहन को कभी बर्बाद नहीं होने देगी। अब निशा ने ठान लिया था कि किसी भी कीमत पर वह अपने पापा की शादी नहीं होने देगी। कॉलेज से आते आते उसको शाम हो जाता है, क्योंकि वह कॉलेज के बाद अपनी सहेली से काफ़ी देर तक बातें कर रही थी। फिर वह घर आकर खाना बनाने लग जाती है और अपने भाई बहन को खाना खिलाकर उन्हें अपने अपने कमरे में सोने के लिए भेज देती है। उसके बाद वह भी खाना खाकर अपने पापा के बिस्तर में लेट जाती है। कुछ देर बाद उस लड़की का पिता आता है। जब वह देखता है कि उसकी बेटी उसके ही बिस्तर पर लेटी हुई है तो फिर वह उससे पूछता है कि बेटी, क्या हुआ? तुम यहाँ क्या हुआ? तुम ठीक तो हो ना? तो निशा कहने लगी कि पापा, मेरे सिर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और मुझे डर भी लग रहा है, इसीलिए आज की रात मैं आपके साथ ही सोना चाहती हूँ। निशा की बात सुनकर पिता कहता है कि कोई बात नहीं बेटा, तुम आराम से सो जाओ। और वह किचन में खाना खाने चला जाता है और खाना खाने के बाद थोड़ी बहुत पी भी लेता है। उसके बाद वह अपने बिस्तर में आकर लेट जाता है। एक तरफ निशा लेटी हुई थी और दूसरी तरफ उसके पिता थे, मगर उन दोनों के ऊपर अलग अलग कंबल थे। रात के एक बज चुके थे, मगर निशा की आंखों से नींद बिल्कुल ही गायब थी। उसके दिमाग में तो उसकी सहेली मोनिका की बातें और सौतेली माँ की तस्वीर घूम रही थी। जब निशा ख्यालों की दुनिया से बाहर आई तो उसने देखा कि उसके पापा तो गहरी नींद में सो गए हैं। फिर उसने डरने का नाटक करते हुए अपने पापा के कंबल में जाकर उनके करीब हो जाती है। थोड़ी देर बाद निशा धीरे धीरे अपने पापा के और भी ज्यादा करीब होने लगती है। नशे के कारण उसका पिता भी मदहोश होने लगता है और जब तक उसे होश आता है तब तक उसके अंदर का शैतान जाग चुका था और वह खुद को रोक न सका। उसके बाद वह दोनों अपने इस रिश्ते को भूलकर कई बार संबंध बना लेते हैं। अगली सुबह जब सोकर उठते हैं तो दोनों ही बहुत खुश थे। उन्हें किसी भी तरह की कोई शर्म या पछतावा नहीं था। उसके बाद तो यह सिलसिला आए दिन ही चलने लगा। अब तो निशा भी इसकी आदी हो चुकी थी। जब भी उनका मन करता तो वह अब कहने के अपनी उपभोग की अपनी इच्छाओं को पूरी करते थे। इसी तरह दिन महीना में बदलते चले गए और कब पांच महीने बीत गए पता ही नहीं चला। फिर एक दिन निशा की तबीयत खराब हो जाती है, उसे उल्टी और चक्कर आने लगते हैं। फिर वह लड़की चेक करवाने के लिए डॉक्टर के पास एक क्लिनिक पर जाती है। तब उसकी रिपोर्ट आई तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई।
डॉक्टर ने उसे बताया कि वह दो महीने से प्रेग्नेंट है। उसके गांव की ही एक औरत उस क्लिनिक में साफ सफाई का काम किया करती थी। जब वह औरत को इस बात का पता चला तो फिर वह औरत पूरे गांव में ढिंढोरा पीट देती है कि कुमारी लड़की मां बनने वाली है। धीरे धीरे यह खबर आग की तरह पूरे गांव में फैल जाती है कि फला आदमी का अपनी ही बेटी के साथ नाजायज रिश्ता है। एक दिन उसकी सहेली मोनिका उसके घर आकर निशा से कहती है कि पूरे गांव में पता चल चुका है कि तुम प्रेग्नेंट हो। अपनी सहेली की यह बात सुनकर निशा बहुत ही परेशान हो जाती है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब वह क्या करे। वह सोच रही थी कि अब तो उसकी और उसके पिता की बहुत बदनामी हो जाएगी, वह किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगी। एक दिन शाम के वक्त निशा मार्केट से कुछ सामान लेने चली जाती है तो रास्ते में उसे गांव के कुछ लड़के छेड़ने लग जाते हैं और अश्लील बातें करके उसको परेशान करने लगते हैं और उसका बहुत ही मजाक उड़ाते हैं। निशा बहुत शर्मिंदा हो जाती है और सामान खरीदकर घर वापस आ जाती है। घर आ जाने के बाद वह लड़की रात का खाना बनाने लगती है और खाना बनाकर अपने भाई बहन और पिता को खाना खिलाकर अपने रूम में चली जाती है। उसके दिमाग में सिर्फ एक ही बात चल रही थी कि उसकी और उसके पिता की बहुत बदनामी हो रही है। वह सर उठाकर कभी भी नहीं जी पाएगी। यही सब सोचते हुए वह झटके से उठती है और रस्सी लेकर जंगल की ओर चली जाती है। जंगल में पहुंचकर वह अपने आप को फंदे से लटका लेती है और उसी गांव का एक आदमी जंगल की ओर जाता है तो वहां का मंजर देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। जब पास जाकर देखा है तो वह एकदम एकदम सन्न रह जाता है, क्योंकि वह लड़की उसी के गांव में रहने वाली बेटी थी। फिर वह आदमी इस खबर को पूरे गांव में फैला देता है और लड़की के पिता को भी बताई जाती है। लड़की के पिता और गांव के सभी लोग जंगल की ओर चले जाते हैं और उनमें से कोई पुलिस को भी फोन कर देता है। थोड़ी देर में पुलिस भी मौके पर पहुंच जाती है। लड़की को उतारकर उसका पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। जब पुलिस पूछताछ करना शुरू करती है तो पूछताछ के दौरान लोगों ने बताया कि यह लड़की पेट से थी, इसी इसीलिए ही इसने आत्महत्या की। एक आदमी ने तो यह भी बताया कि इस लड़की का अपने ही पिता के साथ नाजायज रिश्ता था और जो इस लड़की के पेट में बच्चा है वह भी इसी के बाप का है। लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे और यह भी कह रहे थे कि भगवान ऐसे बाप किसी बेटी को भी ना दें। पुलिस फिर उसको पढ़कर थाने ले जाती है और उसे सजा दी जाती है।
दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग इस तरह की घटनाओं से जागरूक रहें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर ज़रूर करें। ऐसी ही Manmohak kahaniyan सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।